सरदी की बाद गर्मी का मोसम आ रहा है, यानि कि मोसम में बदलाव आ रहा है, और इस मोसम के साथ-साथ में हमारी त्वच्छा, हमारी खान-फान इंसरवे में बदलाव आ रहा है, इसमें हमारी त्वच्छा इस परकार से हो जाती है कि कोई भी क्रीम इस्तिमाल करते हैं, तो तो इस मोसम के बदलाव को अपनी तवचा पर हावी ना होने दे हमें ऐसा क्या करना चाहिए तो इसके लिए मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी नाइट क्रीम जो आपकी तवचा का रुखापन दूर करेगी इसको आप सर्दी में भी अपना रुखापन होता है तो इसमें भी इस्तिवाल कर सकते हैं और इस टाइम पे जो मोसम के बदलाव के साथ-साथ हमारी तवचा में जो बदलाव आ रहे हैं उसको भी वो दूर करेगी मैं आज के सेशन में आपको होम रेमेडिसी तयार इस क्रीम के बारे में बताऊंगी जो नाइट क्रीम है यानि र आज हम सिखेंगे हॉम रेमेडी से तयार नाइट क्रीम इसे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नहीं जानकरी से जुड़े रहने के लिए बैल आइकन बटन को प्रेस चलिए नमस्कार दशकोमा उसरो चोधरी और मेरे यूट जूस है उसकी लेंगे दो चमच आपको एलोवरा जेल की लेना है पतन बिली का जेल अच्छा आता है तो इसका इस्तेमाल करेंगे एक चमच नारियल तेल की लेंगे तीन मैंने विटामिन ए की कैप्शूल्स लिए हैं जिसको इसको काट करके इसमें डालना है यह विटामिन ए की कैप्शूल्स आप अपनी कौन्टिटी के अनुसा ले सकते हैं अगर ज्यादा बरा रहे हैं तो ज्यादा ले सकते हैं और कम अगर कौन्टिटी में बना रहे हैं तो आप दोग का इस्तिमाल कर सकते हैं इसको अच्छे से आपको मिलाना है यह देख रहे हैं कितनी अच्छे से क्रीम बन की एकदम से तयार हो गए इसको आपको रात को सोने से पहले 10 मिनिट के लिए मसाज करनी है इसमें जो खीरा होता है संबर्न होता है या जब अपने धूप में निकलते हैं तो उससे हमारे स्किन के अंदर एक रैडनेस आ जाता है तो स्किन को ठंडग परदान करता है और जो काले दाग धब्बे होते हैं उनको भी दूर करता है अलविरा जेल होता है वो स्किन में वाइटनिंग लाता है और ठंडग भी परदान करता है रिंकल्स फ्री करता है वो स्किन को हेल्दी बनाती है यानि कि आपकी स्किन है वो से खिली-खिली दिखेगा। आज का सेंट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में झरूर लिखें और स्क्रीम को मेरे कहने पर बना इस्तमाल करके जरूर देखें। कम से-कम 5010 दिन में आपको इसका फारक नजरा जायेगा। ऐसी ही जानकरी ऐसी वीडियो की वीडियो की साथ म जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं आग ले सेशन में तब तक के लिए नमें